ये है दिल्ली दर्पण।
नमस्कार, मैं काव्या, आप देख रहे हैं दिल्ली दर्पण टीवी। साल 2019 में चीन के वुहान शहर से एक वायरस की शुरुआत होती है। ये वायरस इतना घातक साबित होता है कि देखते ही देखते चीन के साथ साथ दुनिया के बाकी देशों में भी फैल जाता है, जिसको नाम दिया जाता है कोरोना वायरस, जो जमकर तबाही मचाता है और अपने साथ साथ कई लोगों की जानें ले जाता है, जिसको देखते हुए WHO इसे हेल्थ इमरजेंसी घोषित करता है और सरकार को भी इस पर लॉकडाउन का फैसला लेना पड़ता है। लोग अभी इस वायरस से उभर नहीं पाए थे कि एक और वायरस ने दस्तक दे दी। हम बात कर रहे हैं मंकीपॉक्स वायरस की। दुनिया भर के कई देशों में मंकीपॉक्स के तमाम मरीजों की पुष्टि हो चुकी है, जिसमें भारत भी शामिल है। WHO के बाद भारत के केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी सभी राज्य सरकारों को अलर्ट जारी कर दिया है। देश में अभी मंकीपॉक्स के 4 मामले ही सामने आए हैं, लेकिन कई राज्यों ने मंकीपॉक्स से लड़ने के लिए एडवाइजरी तक जारी कर दी है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये वायरस है क्या और किस तरह से फैलता है।
ये एक रेयर जेनेटिक बीमारी है जो मंकीपॉक्स वायरस के संक्रमण से होती है। ये वायरस हवा में नहीं फैलता, लेकिन मरीजों के संपर्क में आने से या उसके ड्रॉपलेट से या फिर शारीरिक संबंध की वजह से एक से दूसरे में जा सकता है। इस वायरस से बचाव के लिए जरूरी है कि जो संक्रमित है उसे आइसोलेट कर दिया जाए और बाकी लोगों को उससे दूर रखा जाए। तो वहीं इस वायरस के लक्षण की बात करें तो संक्रमित इंसान में फीवर, गले में खराश, सांस में दिक्कत, इसके अलावा चिकन पॉक्स की तरह ही शरीर में रैशेस और दाने बन जाते हैं जो धीरे धीरे पूरे शरीर पर दिखने लगते हैं।
कई राज्य सरकारों ने इस बीमारी से निपटने के लिए निर्देश दिए हैं कि अस्पतालों में आइसोलेशन वार्ड बनाए जाएं, OPD में मरीजों की जांच की जाए कि कहीं उनमें मंकीपॉक्स के लक्षण तो नहीं। विदेश से लौटे यात्री जिनमें इस बीमारी के लक्षण पाए जाते हैं उन्हें आइसोलेशन में रखा जाए और ऐसे ही कई निर्देश मंकीपॉक्स से निपटने के लिए दिए गए हैं ताकि इस बीमारी का खतरा टल सके। ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए दिल्ली दर्पण टीवी।